श्रावन सोमबार प्रत कथा और दन संपती को कौन संभालेगा। पुत्रपाने की इच्छा से वेह वेपारी प्रती सौंबार बगवान शिव की वरत पूजा किया करता था। साएंकाल को वेपारी शिव मंदिर में जाकर बगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाया करता था। उस विपारी की भगती देकर एक दिन पार्वती ने बगवान शिव से कहा, हे प्रामनात, ये विपारी आपका सच्चा भगत है, कितने दिनों से ये सौंबार का वरत और पूजा नियमित तुर्ट कर रहा है, बगवान आप इस विपारी की मनोकामना अवश्य पूर्ण करें बगवान शिव ने मुस्कुराते हुए कहा, हे पार्वती, इस संसार में सबको उसके करम के अनुसार फल की प्रापती होती है, प्रानी जैसा करम करते हैं, उन्हें वैसा ही फल प्रापत होता है, इसके बावजूद पार्वती जी नहीं मानी, उन्होंने आगरे करती हुए कहा नहीं प्रामनात आपको इस व्यपारी की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी ये आपका अनन्य भकत है प्रती सोंबार आपका विदिवत प्रत रखता है और पूजा अर्चना के बाद आपको बोग लगा कर एक समय बोजन ग्रहन करता है आपको इसे पुत्तर प्राप्त का वर्दान देना ही होगा पार्विति का इतना आगरे देकर बगवान शिव ने कहा तुम्हारे आगरे पर मैं इस व्यपारी को पुत्र प्राप्ति का वर्दान देता हूं लेकिन इसका पुत्र 16 वर्ष से अधिक जीवित नहीं रहेगा उसी रात बगवान शिव ने इस व्यपारी को खुशी तो हुई लेकिन पुर्तर की अलपायू की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया। व्यपारी पहले की तरह सोंबार का विदिवत वरत करता रहा। कुछ महीने पश्चाद उसके गर अती सुंदर पुत्तर उत्पन हुआ। पुत्तर जनम से व्यपारी के घर में खुशियां भर गई। बहुत दूमदान से पुत्तर जनम का समारो मनाया गया। वपारी को पुत्र जनम की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अलपायों के रहस्य का पता था ये रहस्य गर्मी किसी को नहीं मालूम था विद्मान ब्रहमनों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर भारा वर्षका हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वारनर्सी बेजने का निर्ष्टे हुआ व्यपारी ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा की अमर को शिक्षा प्रप्त करने के लिए वारानसी छोड़ाओ अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्रप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रातरी विश्राम के लिए ठहते बहीं यग्य करते और ब्रामनों को बोजन कराते थे लंबी आतरक के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर के राजा की कन्या के विवा की खुशी में पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर ब्रात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काना होने के कारण बहुत चिंतित था उसे इस बात का बहे स्ता रहा था कि राजाओं को इस बात का पता चलने पर कहीं वह विवा से इनकार न कर दे इस से उसकी बद्धनामी होगी विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले जाऊंगा वर के पिता ने इसी संबंद में अमर और दीपचन से बात की दीपचन ने दन मिलने के लालच में वर के पिता की बात सभिकार कर ली अमर को दूले के वस्तर पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विवा करा दिया गया राजा ने बहुत सा दन दे कर राजकुमारी को विदा किया अमर अब लोट रहा था तो सच नहीं चिपा सका और उसने राजकुमारी की ओडनी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्र का तुम्हारा विवा तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारानसी में शिक्षा प्रापत करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव युवक की पत्नी बनना पड़ेगा वहग एक आंक से काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओड़नी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया राजने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीपचंत के साथ बारानसी पहुंच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब अमर की आयू 16 दान के अनुसार शेना वस्ता में ही अमर के प्रान पखेरू उड़ गए। सूरे उधे पर मामा अमर को मृत देकर रोने पीटने लगा। आसपास के लोग भी एकतर होकर दुख प्रगट करने लगे। मामा के रोने विलाब करने के सवर समीप से गुजरते हुए बगवान शिव और माता पारवती ने भी सुने। पारवती जी ने भगवान से कहा प्रावनाथ मुझसे इसके रोने के सवर सहन नहीं हो रहे। आप इस व्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें। भगवान शिव ने पारवती जी के साथ अद्रिशे रूप में समीप जाकर देखा तो पारवती जी से बोले पारवती ये तो उसी विपारी का पुत्र है। मैंने इसे सोला वर्ष की आयू का वरदान दिया था। इसकी आयू तो पोरी हो गई है। पारवती जी ने फिर भगवान शिव से निवेदन किया है प्रानात आप इस लड़के को जीवित करें। नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मृत्यों के कारण रो रोकर अपने प्रानों का त्या कर देंगे। इस लड़के का पिता तो आपका परंभकत है। वर्षों से अमर मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया। दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवा हुआ था। उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया। समीप से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयोजन देखा। राजा ने अमर क को तुरंत पहचान लिया यग्य समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत सा धन वस्तर देकर राजकुमारी के साथ विदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सैनिकों को भी साथ बेज दीपचंद ने नगर में पहुँचते ही एक दूद को घर बेज कर अपने आगमन की सूचना देजी अपने बेटे अमर के जीवित वापिस लोटने की सूचना से विपारी बहुत प्रसन हुआ विपारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वैम को एक कमरे में बंद कर रखा था ब विपारी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा अपने बेटे के विवा का समाचार सुनकर पुत्रवद्दू राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा उसी रात बगवान शिव ने विपारी के स्वपन में आकर कहा हेशरिश्टी मैंने तेरे सोंवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से परसं होकर तेरे पुत्र को लंबी आयूँ वर्दान की है व्यपारी बहुत परसं हुआ सोंबार का वरत करने से व्यपारी के घर में खुशियां लौट आई शास्त्रों में लिखा है कि जो इस्त्री पुरिष सोंबार का विदिवत वरत करते हैं और वरत कथा सुनते हैं उनकी सभी इच्छाये पूरी होती हैं ओम नमस्शिवाई